Good evening students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जो प्राचीन कालीन दक्षिणी भारत है उसका जो व्यापार वाणिज्य वाणिज्य था उसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, दक्षिणी भारत के बारे में हम काफ़ी कुछ पहले भी पढ़ चुके हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और जो दक्षिणी भारत के बारे में इंफॉर्मेशन है वो जान सकते हैं। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को आप लाइक और शेयर करें, ठीक है। और यदि हमारे वीडियो से संबंधित आपके पास कोई भी सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं प्राचीन काल में दक्षिण भारत में व्यापार तथा वाणिज्य। कृषि तथा शिल्प उद्योगों के साथ साथ, तो हमने दक्षिणी भारत का जो कृषि कर्म था, जो शिल्प उद्योग थे, इन सब के बारे में पढ़ा है, तो आप पहले वाले वीडियोस देखिएगा, आपको एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो जो कृषि तथा शिल्प उद्योग हैं, इनके साथ साथ दक्षिणी भारत में व्यापार वाणिज्य की भी प्रगति हुई थी। इस काल की व्यापारिक गतिविधियों के विषय में हम अभिलेखों तथा ग्रंथों के अलावा जो विदेशी लेखक हैं उनके विवरण से, विवरण से भी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। विभिन्न स्रोतों से विदित होता है कि दक्षिण में आंतरिक तथा बाह्य दोनों ही व्यापार प्रगति पर था। देश के भीतर एक स्थान से दूसरे स्थान को माल ले जाया जाता था। उस समय यातायात के साधनों की कमी थी, सड़कों की हालत अच्छी नहीं थी, अतः भार ढोने के लिए बैलगाड़ियों, टट्टुओं तथा मनुष्यों का उपयोग किया जाता था। तमिल देश में दक्कन की अपेक्षा सड़कों की दशा अच्छी थी। नदियों के किनारे स्थित स्थानों में नावों में भरकर माल ले जाया जाता था। नगरों में व्यापारियों के निगम होते थे। व्यापारियों के स्थानीय संगठनों की संज्ञा नगरम थी। तो जो व्यापारी थे उनके जो स्थानीय संगठन थे उनको नगरम कहा जाता था। इस प्रकार के संगठन कांची तथा मामल्लपुरम में विद्यमान थे। व्यापारिक संगठन राजनीतिक गतिविधियों से उदासीन होकर अपना सारा समय व्यापार में ही लगाते थे। लेखों से हमें मणिग्रामम, नानादेसिस, बलंडियर, वलंगई, इदंगई, तेलिन आदि व्यापारी संघों के विषय में सूचनाएं प्राप्त होती हैं। इनमें सबसे महत्वपूर्ण नानादेसिस नामक संगठन था, जिसे अयवोलेपुर अर्थात एहोल के 500 स्वामियों के नाम से जाना जाता था। ये अपने उद्यम के लिए पूरे विश्व में विख्यात थे। ये स्थल तथा जल मार्गों से यात्राएं करते थे तथा चोल, चेर, पाण्ड्य, मूलेय, मगध, कोशल, सौराष्ट्र, धानुष्ट, कुरुम्ब, कंबोज, गोल्ल, लाल, बर्व्वर, फारस, नेपाल, एकपात, एक बाप, लंबकर्ण स्त्रीराज्य तथा गोलामुख की यात्राएँ करते थे। यह विवरण हमें शिकारपुर तालुक, जो शिमोगा ज़िले में स्थित है, की एक प्रशस्ति जो 1045 ईस्वी की है, में प्राप्त होता है। प्रशस्ति में यह भी बताया गया है कि इसके व्यापारी छह महाद्वीपों के देशों में जाते थे। वे सुंदर हाथियों, घोड़ों, नीलम, चंद्रमणि, मोतियों, रूबियों, हारों, वैदूर्य, पुष्पराग, मरकत जैसी बहुमूल्य वस्तुओं के साथ साथ इलायची, लवंग, गुबगुल, चंदन, केसर, कपूर, कस्तूरी तथा अन्य मसालों एवं इत्रों का व्यापार करते थे। इन व्यापारियों के पास अपनी सेना होती थी, जिसकी सहायता से वे स्वयं अपनी रक्षा कर सकने में समर्थ थे। सिंहल तथा बर्मा से प्राप्त कुछ प्रस्तर लेखों में इन व्यापारियों द्वारा दिए गए दान का उल्लेख मिलता है। बर्मा के पगान स्थित वैष्णव मंदिर का निर्माण नाना देशियों द्वारा ही करवाया गया था। बहुत से व्यापारिक केंद्र दक्षिण के अयोल्य कहे जाते थे। ऐसा प्रतीत होता है कि सेठियों अर्थात व्यापारियों की सभा के लिए 500 की संख्या निश्चित हो गई थी। 500 स्वामियों में कई तरह के व्यापारी तथा सैनिक शामिल थे। सैनिकों को वीर या वणिज कहा जाता था, वीर वणिज कहा जाता था। तमिल लेखों में इन्हें नाना देशिस तथा तीसयायिरतु एनुर्वर सहस्त्र दिशाओं के 500 कहा गया है, जो वीर वणज धर्म अर्थात उत्तम वणिकों के धर्म के संरक्षक थे। हीर हडगली लेख जो एक हजार सत्तावन ईस्वी का है, इसमें अयोलेपुर के 500 स्वामियों को 500 वीर वल्लेजिए कहा गया है। कहीं कहीं बणज शब्द भी मिलता है। इनके आज्ञा पत्रों को 500 वीर शासन तथा निवास स्थान को वीरपट्टन पट्टन या वीरपत्तन कहा जाता था। इस प्रकार के गाँव समस्त सांप्रदायिक दोनों से मुक्त, समस्त जो सांप्रदायिकता उन दोनों से मुक्त होते थे तथा यहाँ के निवासियों को कुछ विशेष अधिकार और सुविधाएँ प्राप्त थी। इस प्रकार विभिन्न वर्गों के व्यापारियों का यह एक व्यापक संगठन था जो अत्यंत प्राचीन काल से तमिल देश में सक्रिय था। वलंगई तथा इदंगई संगठनों के विषय में कुछ सूचना हमें लेखों में मिलती है।
त्रिचनापल्ली से प्राप्त एक लेख में कहा गया है कि वलंगे तथा इदंगे के अठानवे अठानवे वर्गों ने आपस में मिलकर राजकीय अधिकारियों, ब्राह्मणों तथा सामंतों के अत्याचारों के विरुद्ध लड़ने के लिए एक समझौता किया था। संभवतः ये दोनों पहले छोटी छोटी शाखाओं में गठित थे तथा अब इन्होंने एक बड़ा सामूहिक संगठन बनाने के विषय में निर्णय कर लिया था, जिसमें सभी एक माता पिता के पुत्रों जैसा आचरण करने को वचनबद्ध हो गए थे। कुछ लेखों में अजुवणाम तथा मणिग्रामम जैसे अर्ध स्वतंत्र व्यापारिक निगमों का उल्लेख मिलता है। इन्हें कर मुक्त भूमि प्राप्त थी। निगम के साथ साथ हम सार्थ तथा सार्थवाह का भी उल्लेख पाते हैं। सार्थ व्यापारियों का चलता फिरता संगठन था। जब एक स्थान के व्यापारी दूसरे स्थान में सामान बेचने के लिए जाते थे तो वे समूह बनाकर चलते थे। इस समूह को सार्थ तथा इसके नेता को सार्थवाह कहा जाता था। ठीक है ना? सार्थ का गठन व्यापार के निमित्त जाने वाले व्यापारी सामूहिक सुरक्षा के लिए करते थे। अमरकोश में यात्रा करने वाले पांथों के समूह को सार्थ कहा गया है। टीकाकार क्षीर स्वामी ने पूंजी द्वारा व्यापार करने वाले पांथों के नेता को सार्थवाह की संज्ञा दी है। इस प्रकार स्पष्ट है कि प्राचीन काल में दक्षिण भारत के विभिन्न भागों में व्यापारिक निगम एवं संस्थाएँ सक्रिय थी। इस समय दक्षिण का व्यापार अधिकांशतः विनिमय के माध्यम से होता था तथा सिक्कों का बड़ा अभाव था। यह आश्चर्य की बात है कि राष्ट्रकूट शासकों ने अपने विशाल साम्राज्य के लिए कोई सिक्का प्रचलित नहीं करवाया था। यह इस बात का प्रमाण है कि कर्मचारियों का वेतन नगद नहीं दिया जाता था तथा करों की वसूल, वसूलों भी, वसूलें हैं वो भी अनाज के रूप में ही होती थी। अतः व्यापार या तो विनिमय के माध्यम से होता था अथवा सोने या चांदी के माध्यम से होता था। कुछ लेखों में सोने के सिक्कों को द्रम नाम से उल्लेख किया गया है। उल्लेख मतलब कुछ लेख ऐसे हैं जिनमें सोने के सिक्कों को द्रम कहा गया है। ये शासकों द्वारा दान में दिए जाते थे। द्रम के अलावा सुवर्ण, धारण, बेल, दिनार, कलंजू, काणी, काशु, पौन, काशार्पण आदि सिक्कों अथवा भार माप की इकाइयों का उल्लेख भी लेखों में मिलता है। पल्लव तथा चोल शासकों ने भी अपने साम्राज्य के लिए सिक्कों का प्रचलन किया था। दसवीं शताब्दी से दक्षिण में हमें विभिन्न सिक्के मिलने लगते हैं।
इससे इस बात की सूचना मिलती है कि इस समय व्यापार वाणिज्य की प्रगति प्रारंभ हो गई थी। आंतरिक व्यापार के साथ साथ दक्षिण भारत का बाह्य व्यापार भी काफ़ी विकसित हुआ। इस समय दक्षिण में कई प्रमुख बंदरगाह थे जिनसे होकर व्यापारी विदेशों को जाते थे। तमिल देश के पश्चिमी तट पर किलो नामक प्रसिद्ध बंदरगाह था, जहाँ से व्यापारी पश्चिमी देशों को जाते थे। पूर्वी तट पर पुरी, कलिंगपट्टम, कावेरीपट्टनम, रामेश्वरम प्रसिद्ध बंदरगाह है स्थित थे। यहाँ से जहाज़ चीन तथा दक्षिणी पूर्वी एशिया के अन्य द्वीपों को आते जाते थे। दक्षिण के प्रसिद्ध राजवंशों राष्ट्रकूट, चालुक्य, पल्लव तथा चोल के समय में भारत का व्यापार चीन, दक्षिणी पूर्वी एशिया तथा फारस के साथ विकसित हुआ। राष्ट्रकूट शासकों ने अरब व्यापारियों के साथ मधुर संबंध बनाए रखे क्योंकि उनसे माल खरीदने में उन्हें लाभ होता था। पल्लव काल में महाबलीपुरम प्रसिद्ध बंदरगाह के रूप में विकसित हुआ, जहाँ से श्रीलंका तथा सुदूर पूर्व के देशों को व्यापारिक जहाज़ आते जाते थे। चोल काल में चीन, दक्षिणी पूर्वी एशिया तथा फारस के साथ व्यापार अत्यंत विकसित हो गया। राजराज राजेंद्र प्रथम तथा कुलोत्तुंग प्रथम ने चीन में अपने व्यापारिक दूत मंडल भेजे थे, जिसके परिणाम स्वरूप चोल साम्राज्य तथा चीन के बीच व्यापारिक संबंधों का विस्तार हुआ। तंजोर में बहुत से चीनी सिक्के मिले हैं, जो दक्षिण भारत के साथ चीन व्यापारिक संबंधों की साक्षी देते हैं। चाउजू कुआ के विवरण से पता चलता है कि ईसा की दसवीं बारहवीं शताब्दी में भारतीय गर्म मसालों तथा विलासिता की सामग्रियों की चीन में मांग काफ़ी बढ़ गई। इन्हें आयात करने के इन्हें आयात करने के बदले चीन का काफ़ी सोना चांदी भारत आने लगा। अतः रोम के समान चीन को भी बारहवीं शताब्दी में मालाबार तथा किलोन के साथ अपने व्यापार का अप, अपने व्यापार पर प्रतिबंध लगाना पड़ा था। राजराज प्रथम तथा उसके उत्तराधिकारी राजेंद्र चोल ने श्री विजय कडारम तथा मालदीव को जीतकर अपने साम्राज्य का अंग बना दिया। इन विजयों से दक्षिणी पूर्वी एशिया के द्वीपों के साथ व्यापार वाणिज्य अत्यंत विकसित हो गया। नीलकंठ शास्त्री की धारणा है कि चोल नरेशों की इन विजयों का उद्देश्य चीन तथा भारत के व्यापारिक संबंधों को और अधिक पुष्ट करना था। इस समय भारत के व्यापारी इंडोनेशिया, बर्मा तथा श्याम को जाते थे। सुमात्रा के लोबुतुआ नामक स्थान से प्राप्त ग्यारहवीं शताब्दी के एक लेख में तमिल देश के एक व्यापारी संघ का नाम दिया गया है। पूर्वी चालुक्य नरेश शक्ति वर्मा के कुछ सिक्के बर्मा तथा श्याम से मिलते हैं। सिर्फ़ जो फारस की खाड़ी के पूर्वी किनारे पर स्थित था, इस काल का प्रमुख व्यापारिक केंद्र था, जहाँ चीन, जावा, भारत, मलाया आदि देशों के व्यापारियों का जमघट लगा रहता था। यह समस्त एशिया की सबसे बड़ी व्यापारिक मंडी थी। यहाँ लाई जाने वाली वस्तुओं में दक्षिण भारतीय माल ही सबसे अधिक होते थे। आबू जैद के विवरण से पता चलता है कि भारत के व्यापारी बड़ी संख्या में वहाँ जाते थे तथा मुसलमान व्यापारियों से मिलते थे। यहाँ से व्यापारी जहाज़ लाल सागर होकर चीन जाने के बजाय जेदा से भारत लौट आते थे, क्योंकि यहाँ मोती, अंबर, रत्न तथा सोने की प्राप्ति होती थी। अरब लेखकों के विवरण से पता चलता है कि भारत से चंदन, कपूर, चीनी, नारियल, कपास, हाथी दांत की वस्तुएँ, मोती, बिल्लोर, गोल मिर्च, सीसा आदि वस्तुएँ अरब देशों को व्यापारियों द्वारा ले जाई जाती थी। मार्को पोलो दक्षिण भारत के उन व्यापारियों का उल्लेख करता है जो अरब व्यापारियों के साथ मिलकर घोड़ों के आयात पर एकाधिकार जमा रखे थे। उसके अनुसार भारत के लोग घोड़े पालना नहीं जानते थे तथा उन्होंने इसका आयात सदा विदेशों से किया। ग्यारहवीं शताब्दी के मध्य से सिरप का महत्व घट गया तथा इसका स्थान कृष्ण ने ले लिया। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ईसा की छठी से बारहवीं शताब्दी के बीच दक्षिण भारत में कृषि तथा व्यापार वाणिज्य की प्रगति हुई। तमिल राज्यों की समृद्धि का एक बहुत बड़ा कारण उनका विदेशी व्यापार था। भारत से निर्यात की जाने वाली वस्तुओं में गरम मसालों की अधिकता थी। इनमें भी जैसे कि गोल मिर्च की यूनान, रोम आदि पश्चिमी देशों में काफ़ी खपत थी। इसी कारण संस्कृत साहित्य में गोल मिर्च को यवन प्रिय भी कहा गया है। गोल मिर्च के अलावा चंदन, कपूर, मोती, जायफल, कस्तूरी, मलमल, हाथी दांत आदि भी बाहर जाते थे। इनके बदले में भारत को घोड़े, तांबा, सीसा, लोहा, सोना, चांदी और रेशम, चीनी मिट्टी के बर्तन, वस्तुएँ प्राप्त होती थी होती थी। विदेशी व्यापार अधिकतर भारत के लिए लाभकारी होता था। कहा जाता है कि देश को आर्थिक दृष्टि से समृद्ध बनाने में विदेशी व्यापार का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने दक्षिण भारत का जो व्यापार वाणिज्य है उसके बारे में जानकारी प्राप्त की। एग्जाम में कभी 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 इसके बारे में पूछ लेते हैं, तो वीडियो को ध्यान से देखें और हमारे YouTube channel IndiaOldDays पर बने रहें ताकि आपको इतिहास विषय से संबंधित नई नई जानकारी प्राप्त होगी। और हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।